योट्स अब गईज, कैसे आप सो भी लोग, welcome back to another gameplay वीडियो, तो guys, आज हम दुबारा से खेलने वाले हैं GTA 5, अब आपको पता होगा, last episode में Franklin की जो गाड़ी थी, जो की प्राइम मिनिस्टर से चुराई थी, वो पकड़ ली गई थी, और Franklin को उठा के फैक दिया था, जेल के अब यहाँ पर जेल से बाहर निकलना बहुत ज़्यादा important है, मन्दब की बाहर निकलेंगे तो होगा गया जिन्दगी में, तो अब भी scene क्या है, Franklin कुछ भी निकल सकता है, पूरा area चान लिया है, बाहर निकलने का कोई भी रस्ता नहीं है, लेकिन यहाँ पर पता चल चुक po तो हमें एक काम करना है, किसी गार्ड को मार चीननी नहीं, तो चल यायर सबसे लेए चलते हैं किसी गार्ड को लपेट ते हैं और उसकी गा चीन ने है, क्योंकि जब हम यहां से भागने लगेंगे न भाइ जादा ksom अगैन अधरन रगार से और यहाँ आप से एक पाथ से पड़ेगा भाई अभी गंच है क्योंकि रात में अपने को कोई दिक्कत नहीं आने चीए जब अंधेरी रात हो जाएगी तो भाई पूरा प्लैना भी देखते जाओ सब कुछ क्या क्या प्लैन इन्होंने कर रहा है अभी इसके बाद जो है सारा में काम ना माइकल का है इसका इसकी टांग लगनी नीची हाँ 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 हो हट बदमाश बन रहा कहीं कहा है बदमाश बनेगा तु बदमाश बनेगा गंदे में को गंदे अभी क्या निकाल उपाई सायरन बच गया वैसे कुछ कहते हैं यह लोग नकली आदमी है सारे ओके तो अपने पास एमो भी हो पहले के माइकल के पास क्योंकि सब कुछ कुछ में तेमें काम है वो माइकल करने वाला फ्रेंकल बचल इंपाई जपनी है जिसके बास अपना प्राइवेड हेलिकोप्टर है तो हमें सबसे पहले उसकी छट पर जाना है किसी भी रस्ते से और उसका हेलिकोप्टर लेकर निकलना है अब हेलिकोप्टर चुराना है मेरे सबसे ज़्यादा मुश्किल निया है लेकिन उसको ड्राइव करके उस पुलिस वालों के पास वहां से फ्रैंक्लीन को उठाना जा रहे हैं तो अभी चलते हैं सबसे पहले यार मजाक निया मजाक सेटके सीरियस काम है बहुत वरना फ्रैंक्लीन वहिया उमर कैद हो जाएगी उसको और यहां माइकल मजली तरह जाएगा तो उसे बचाना बोजा ज़रू है तो सीरिस ओकर चलेंगे अभी हम तो अभी आम मेरी सारी गारिया सुपरास्ट हुआ सची बतारो मेरेको सूपरफास्ट कार की पसंद है बागी रिया लाइफ इतनी चलाऊं किट्र मुझे भाई बूजिया बहुत प्यारी तो चलो चलतें आगे डिल्दिंग ऑगयी बाई सब के किराय पे रहते है क्बाई अमीरादमी कह व्हां से या ओक क्यों क्या चीज है या कुछ अलगी जगा यह पता नहीं कहा है घर है क्या है कुछ अलगी चीज है मेरेको लग लगा दाथा घर होगा फिलाना मियार पर अपनी गाड़ी पार्ट कर देते हैं ठीक है अभी अंदर चलते हैं अंदर कहां से जाना है वोके तो aufen لینے हैं एंट्रिन लेने हैं बैक सैट से यह यह हो जाएगी फिलम बंदे में शकल लेक्ट कि आमहर को पुलिस केस कर देंगे तो सबसे बहुले में चतता पर जाने क्योंकि छत पर है रहली खड़ा हुआ है बिखुटर की एस हेली कोप्टर की इस है इस हेली कोफटर की अब हमें झाना है सीधा फ्रेंक लिन के पास वहां से उसे उठाना है तो helicopter हमारे start हो चुका है यहाँ पर अब चलते सीधा Franklin के पास तो भाई यार मैं सची बता रहा हूँ मेरे को helicopter कसम से चलाना नहीं आता है तो सबसे वहले मैं देख लेता हूँ Franklin हुगा काँपर तो भाई Michael को जो correct location नहीं पता है तो भी हमें अंदाजस जाना पड़ेगा वहाँ पर चल कर देखेंगे और यहाँ पर मैं start कर रहा हूँ helicopter उडाना तो हमने जो उपर की तरफ कीच लिया helicopter को अब भाई बहुत मुश्किल है drive करना वैसे drive करना नहीं से कह सकते भाई यह बहुत मुश्किल काम है बागी मैं चलता हूँ अपने marker की तरफ भाई यह helicopter का अलगी दिख रहा है रात में तो गायप सा हो रहा है बाई किसी को दिखेगा भी नहीं है मतलब देख रहे हैं अलगी गायप सा हो रहा है थोड़ा इतना पूरा मतलब की maximum इसमें ना mirror से काम हो रहा है भाई बहुत lightweight helicopter है काफी speed में जा रहा है 170 की speed में हो चुका है भी यह ओके तो सामने winewood के जो पहाड है वो आचका और मैंको वहाँ से helicopter थोड़ा उपर करना पड़ेगा वरना भाई पहाड में जाकर हो जाएगी अपनी तो यहाँ पर हम आ चुके हैं में अब हमें देखना है कि जेल कहाँ पर है तो यह एरिया में हम कितनी जल्दी पोच गें भाई अभी गाड़ी वाड़ी साथ हो टाइम लगता वोरा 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 सामने की तरफ है जेल मेरे को यहाँ से जेल दीख चुका है अब एक बारी ना फ्रैंकलीन को भी समझाना पड़ेगा कि उसे कहाँ पर जाना है क्या करना है रात हो चुकी है और उसे भी अपना मिशन अप करना पड़ेगा मतलब उसका जो काम है उसे अप करना पड़ेगा तब ही माइकल भी उसकी हल्प कर पाएगा चलो तो भाई अपना जो हेलिकोप्टर इस टाइम पूरा का पूरा जेल के उपर है और देख लो भाई कितना बड़ा जेल है बाई मतलब कितने कैदी भरे होंगे यहाँ पर अब मेन काम है जो है मैं फ्रैंकलीन को बुलाना है उससे मेन काम करवाना है तो चलो पहले चलते हैं फ्रैंकलीन के पास तो भाई यह भी काफी रात होगी है और यहाँ पर जितने भी जेलर से जा जाके सो गए हैं कुछ बचे हैं जो की बेडी सूटा मार रहे हैं साइड में खड़े होके मेन टाइम है इसके उपर चड़ना और अब देखते हैं कैसे कैसे हम और कितना उपर जा सकते हैं मतलब कि ऐसे जगह पर जाना है ना जा गार्ट्स ना थोड़ा आसपास मतलब यह हैलिकॉप्टर रहागा तो इन्हें ओ भाई सब एक खड़ा हुए एक क्या दो दो खड़े क्योंकि यह रात का टाइम है रात के टाइम पर क्या पता इनका सीन कुछ और ओके मैं पहले ऊपर चल जाता हूं तो यह एरिया मेरा मेरे को थोड़ा धंका लग रहा है जहां पर हेलिकॉप्टर लैंड कर सकता है बागे थोड़ी तिरची से जगहा है बट यहां पर काम मु लगा देंगे तो यह जगह मेरे को धंकी लग रहे है तोड़ा बुद लैंड करवाने के लिए तो मैं फाइनली माइकल को बता जेता हूं कि भाई है लेकर आना है और यहां पर लैंड कराना है और फ्रैंक्लिन सीधा जाएगा और हैलिकॉप्टर में बैट जाएगा और द से लेंड जाए तो वो जो एरिया है जहां पर फ्रैंक्लिन खड़ा हुआ है मतला फ्रैंक्लिन तो नहीं दीख रहा है पताँ आगे वाले पे खड़ा था पीछे वाले याद नहीं आ रहा बटाट चलते है अग भारी लेकर दाओ आँ आराम से चलेंगे रही क्योंकि में भ बाकि अभी पुलिस वाले कुछ नहीं कह रहें, क्योंकि उनको लग रहा है किसी नॉर्मल बंदे का हेलिकॉप्टर ऐसी जा रहा होगा, बड़ मैं यहाँ पर पूरा एकदम मजे मजे में उड़ा रहा हूँ, और मैं फ्रैंक्लिन को लेना हूँ में, देखते हैं आर पुलिस क्या कहती हैं हमें बाद में, जब हम इसको ले कर यहां से भागें, क्योंकि यार हर छट पे गार्ड है, उन्हें सब दिख जाएगा जैसे हम ले कर भागेंगे, बाकि अगर उन्हेंने हेलिकॉप्टर पर शूट करना शुरू कर दिया आना तो भाई बहुत गड़बड़ जाएगी, तो अभी हम एकदम आ चुके हैं उपर की तरफ, अब बस हमें यहां से अपने हेलिकॉप्टर को नीचे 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 ले जाना है, और वो खड़ा भाई फ्रैंक्लिन, बस एक बार यह जल्दी से आकर बैट जाए, बाकि कोई दिक्कत की बात नहीं है, तो चलो एक पाइलेट को भी किड्नाइप करना चाहिए था हमें, बाकि सेफ लेंडिंग हो गई है, बाकि बुरी तरह हेलिकॉप्टर पटक दिया गया है, यहां पर लेकिन सेफ लेंडिंग हो गई है, अब जल्दी से आजा, एक सेट कुछ कर रहा है, इसको बुला कर लाना पड़ ओ शिट मैन, एरफोर्स आ गई है, यहां पर बहुत खतरनाक भाई साम मतलो यार क्या गलती सीन है, पूरे चार्ज स्टार की पुलिस पीछे पड़िया, मैं यह से वैसे निकल तो लूगा, अगर एरफोर्स मेरा पीछा कम करें, तो बाकि नीचे वाली पुलिस तो मारा कु अगर पुलिस अपने से काफी पीछे हम निकल सकते हैं, बाकि नीचे गाड़ियां क्या कर रहे है, चोपर ही पकड़ सकते हैं, मतलब यार जितने भी हेलिकॉप्टर है, वही सब कुछ कर पाएंगे, यह तो कुछ नहीं कर सकते, ओके तो सामने एक पहाड है, तो मैं सोच र साइट से लगा रहा है, तो मतलब यार को सिटीविटी का रस्ता दिखाओ भाई, ओके बाकि अपना हेलिकॉप्टर है, काफी कम स्पीड में जा रहा है, ज्यादा स्पीड में नहीं है, बाकि रोड पे रोड नजर आ रहा है, बाकि पहाड पे लगा तो पुलिस से, ओ बाई, चल भाई, फ्रैंकलिन, तेरे भी मज़े आ गए, बाई, आप चलो भाई, हसी, खुशी, घर चलेंगे, अब, मतलब यार मुझे नहीं बता था, ओ, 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 ये मिलिटरी बेस वालो का है क्या, कि अपना एरपोल्ट है, ये मिलिटरी बेस वालो का लग रहा है, एक मि बच गया तू, वरना तो भाई, उमर कैद हो जानी थी, तो बस अब इसको ले कर जाना है, इसके घर पर छोड़ना है, और यहाँ पर जो इतना खतरनाक मिशन था, इतने चुटकियों में नहीं पढ़ गया, भाई, आप पता भी नहीं चला, तो चलो गाई, हम अपनी अभी अब इस बिल्डिंग पर मैं अपना हेलिकोप्टर लेंड करा हूँ, और यहाँ पर देखेंगे मतलब की जो पूरी की पूरी बिल्डिंग है, कैसी दिखती है, भाई साब, इतनी प्यारी लूक आ रही है, और मैं सोच रहा है, हेलिकोप्टर वापिस उसी की छत पर लेंड लेंड कराना, भाई कैसे चला लेते हैं यार, पाइलेट्स कैसे चला लेते हैं इसको, भाई मतलब की देख रहे हो, कितना ही गलस सीन है यार, कैसे लेंड होगा यार, इतनी सी जगा पर है, एकदम पूरा होल्ड कराना पड़ेगा थोड़ टाइम के लिए, बाकि हमें तो यहीं से अच्छा लग रहा, ज्याद ही अच्छा लग रहा है, उस पर लेंड होकर क्या ही देखेंगे, क्योंकि लेंड कराना इतना मुश्किला है, मैरे बसकी तो ना लगरी, वह तो आगे कर रहा हूँ तो पीछे आ जा रहा है, पीछे कर रहा है, जिन्दा पोचने घर, यह तो गया है तो आउट ओफ कंट्रोल हो गया भाई थोड़ा बहुत आउट ओफ कंट्रोल हो गया और अलगी साउंड आ तो मेरे को भी इसे एमर्जंसी लेंडिंग करवानी पड़ेगी यह फट बट न जा यार धूहां बहुत तेज निकल रहा है क्योंकि अब स्मोक लेवल बड़े ही जा रहा है वह नीचे चल भाई नीचे चल मेरे को नहीं जाना घर मेरे को यह उतार दो अपना गाड़ी बड़ी लेकर चले जाएंगे तो इसे एमर्जनसी लेंडिंग करवार हो भाई ओड़े जो या रोड वोड काली करतो है लेकोप्टर आ रहा है बागी पुलीस उलिस पखड़ेगी तो नहीं न उतरते ही मैं यह सेंटर में लेंड करवा देता हूं पही जाए खेसे कासी का वाजी कर रहा ही कोवी तो थी तो भाई मेरे को मर्ने नहीं में सच्छी बता रहा हूं आ चोचे नहीं तो के उक्यावलनिंग जआ चाल चल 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 यह उसके उपर से पैर रखके निकली है आज आज बाई फ्रैंकलिन बैटा फटाफट अभी हमें जाना पड़ेगा सबसे पहले अपने कपड़े चेंज करने वरना इन कपड़ों में अभी कोई पैचान लेगा भाई यह कितनी तेच अरे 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 क्या हो गया इसको इसको तो म कुछ क्या भी नहीं रहे तो चलो यार अब फटा फट चलते हैं पहले माइकल के घर पर वहाँ पर चलके यह दुनों अपना चिल मारेंगे या फिर कहीं चलते किसी चिल बार में फिर उसको बाई ड्रेस अफ बगरा करना है पर बाकी जो आमारा मिशन था फ्रैंक्लिन को उमर कैद वाली जेल से लेकर आना वो हमने आपर कम्पलिट कर दे हो भी बहुत स्मार्ट तरीके से पुलिस को भाई भनक तक तो हुई थी मतलब एक देम एंड में जब हेलिकोप्टर हम लाये थे उनके बेस में जेल में लेकर दो कि दोन लोग राड़ी हो चुकि हैं अब इनको लेकर चलते हैं फ्रैंक्लिन भाईया को अपनी लेंबॉग नी फूछ जाता होगा वह बैटने के बाद चला जा बाई अब इसको लेकर चलेंगे एक छोटी सी राइड पर और वहीं पर इनका खान-पान भी हो जाएगा थोड़ा जो भी इने पार्टी करनी पड़ेगी तो चलो यार अभी फ्रैंक्लीन को एक लेंबोगनी की राइड भी मिलने वाली है मतलब यार लोड़ चोरी नहीं करी थी अब बस वहां से थोड़ा बहुत खतर है क्योंकि यह लोग एकदम ओपन में घूम रहे हैं मतलब यार खुले घूम रहे हैं और इतनी बड़ी चोरी इनोंने कर रहे है तो पुलिस वगरा वाले ने पहचान ले बागी तो कोई दिक्काइद की बात नही अलो भाई अपना फुल एकदम चड़ा वड़ा कर आगे हैं विस्की विस्की यह देख लो भाई फुल विस्की पीलिया और कुछ नशे नहीं बाई अब फ्रैंक्लिन को घर पर चोड़ना है कोई दिक्कत की बात नहीं अब माइकल को इनी प्रैक्टिस हो गया कि वो नशे अब माइकल को अपने घर जाना है और वाई वड़ाई की आगे से ठूक गी है थोड़ी गाड़ी बागी तो कोई दिक्कत की बात नहीं है अब जल्ली की शोप में चोरी कर लिए तो पैसा आ चुका है अराम से रिपेर रिपेर कराएंगे इसे अब देखते हैं कहां पर इस अब देख पारें स्क्रीन कैसे हिल रही है मतलब कि यार जो बंदा ड्रिंक करता है तो उसको भी कुछ ऐसा ही दिखता होगा तो यार कभी भी ड्राइव नहीं करना चाहिए अब यहां पर हमारी गाड़ी जो घर पर आ चुक है और गाड़ी पर थोड़ा बहुत खर्चा ब बढ़ी कर देते हैं और भाई सब कुछ अब एकदम सेफ है सब कुछ कम्पलीट हो चुका है कोई दिक्कत की बात नहीं जिंदगी में कोई टेंशन निया भाई माइकल और फ्रैंक लिन दोन होगी तो चलो आज की स्वीडियो में अगर आपको वाली वीडियो तो फट आफ यह